बना है ना बिल्कुल क्रिस्पी वाला BREAD ROLL. तो चलो मिल के बनाते हैं इसे। Hey everyone and welcome to my channel. और आज हमने फर्स्ट टाइम ट्राई किया है ये बिल्कुल क्रिस्पी सा BREAD ROLL और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना था। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ले लेंगे बॉइल्ड और मैश किए हुए आलू, जिसमें नमक ऑलरेडी मिक्स करके मैश किया गया है। और ले लेंगे यहाँ पे बारीक कटा हुआ प्याज, मूंगफली, मसाले वाला सौंफ और ग्रेट किया हुआ ginger. And of course important ingredient bread. तो सबसे पहले ना एक पैन लेंगे और इसमें तेल गरम करेंगे। जब तेल अच्छे तरीके से गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले मूंगफली हम इसमें फ्राई करके निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा रेड नहीं करना है, बस इतना फ्राई करना है कि अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो जाए। तो मूंगफली अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है और अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब सेम पैन में ही ना हम BREAD ROLL के लिए फिलिंग बनाना स्टार्ट करते हैं। तो तेल ऑलरेडी गर्म है, अब इसमें डाल देते हैं ये मसाले वाला सौंफ और साथ में ये ग्रेट किया हुआ जिंजर और इसे भून लेंगे कुछ अराउंड 30 टू 45 सेकेंड्स के लिए। अब हम डाल देते हैं प्याज और प्याज को भी भून लेंगे कुछ 45 सेकेंड्स के लिए। तो प्याज तो बिल्कुल अच्छी तरीके से भुन चुका है। अब डालेंगे कुछ सूखे मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला पाउडर। और यहीं पे थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे ताकि मसाले जो हैं वो पैन में चिपके नहीं और जले भी नहीं। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और अब डाल देंगे यहाँ पे हमारे मैश किए हुए आलू और इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। नमक डालने की तो कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैश करते वक्त हमने नमक ऑलरेडी ऐड किया है। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर करना। और आलू मसाले में अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। अब यहाँ पे डाल देते हैं जो हमने फ्राई करी थी मूंगफली और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। और यहीं पे मिला देते हैं हरी कटी मिर्च और अच्छी तरीके से एक बार और मिक्स कर लेते हैं। तो अब BREAD ROLL बनाना स्टार्ट करते हैं। एक ब्रेड लेंगे और इसे पानी में इस तरीके से दोनों तरफ डिप करेंगे और दोनों हाथों की हेल्प से ऐसे प्रेस करके पानी निचोड़ लेंगे। जब पानी अच्छे से निकल जाए तो अब इसमें जो हमने फिलिंग रेडी की थी BREAD ROLL की, वो बीच में रखेंगे इस तरीके से और दोनों हाथों की हेल्प से इसे बॉल शेप बनाएँगे। आप देख सकते हैं वीडियो में कुछ इस तरीके से फोल्ड करके और इस तरीके से बॉल शेप देना है।
तो देख सकते हैं आप कि BREAD ROLL की एक बॉल बन के तो रेडी हो चुकी है। अब इसी तरीके से ना हम सारे बॉल्स रेडी कर लेंगे। तो सारे बॉल्स बन के रेडी हो चुके हैं। अब इसे कर लेते हैं फ्राई। तो सबसे पहले कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा तो हम फ्लेम कर देंगे मीडियम और सारे बॉल्स को फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये ब्राउन कलर के ना हो जाए, लाइक लाइट ब्राउन। अलट पलट के इसे दोनों तरफ से फ्राई कर लेंगे लाइट ब्राउन होने तक। और मीडियम फ्लेम पे इसलिए फ्राई करना है क्योंकि मीडियम फ्लेम पे ना BREAD rolls बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो देखिए हमारे पहले दो BREAD rolls तो फ्राई हो चुके हैं, कलर कितना प्यारा आया है। और इसी तरीके से ना हम बाकी के सारे BREAD rolls को फ्राई कर लेंगे। सारे BREAD rolls बन के रेडी हैं। अब इसे केचप एंड चटनी के साथ एंजॉय करिए। बाय।